Licensed का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Licensed का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे लाइसेंस किया गया हो, यानी कि जिसे लाइसेंस दिया गया हो या लाइसेंस किया गया हो, उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Licensed कह सकते हैं। इसके अलावा Licensed जो है वो लाइसेंस का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि लाइसेंस की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Licensed. और लाइसेंस का अर्थ होता है अधिकार देना, आज्ञा देना, अनुज्ञा प्रदान करना, अधिकारना या अनुमति देना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि डॉक्टर को दवा का अभ्यास करने के लिए लाइसेंस दिया जाता है, तो आप कहेंगे the doctor is licensed to practice medicine. The doctor is licensed to practice medicine. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमें एक तीव्र देखभाल सुविधा के रूप में लाइसेंस दिया गया है, तो आप कहेंगे we are licensed as an acute care facility. We are licensed as an acute care facility.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।